हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? एग्जाम में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश, बताइए आप सभी कैसे हैं एक बार। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास आज की, और आज की क्लास आपके लिए खास होने वाली है क्योंकि देखो क्या है, आपको मैं क्वेश्चन तो करवा ही रहा हूं, पर जो आपका ट्रेंड और एग्जाम का, जैसे अभी आपका PGCIL का एग्जाम हुआ है पावर ग्रिड वाला, ठीक है, तो उसके क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेके आया हूँ। काफी अच्छे क्वेश्चन है और आ, काफी सही क्वेश्चन पूछे हैं उन्होंने, ठीक है। आ गए जी, आ गए, कहाँ जाएंगे आपको छोड़ के, यहीं रहेंगे। तो काफी अच्छे क्वेश्चंस उन्होंने पूछे हैं, तो आज मैं आपको कराऊंगा, तो आपको देख लेना है कि क्वेश्चंस कैसे हैं काफी, और उसके हिसाब से ही आपकी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाना है। क्योंकि देखो क्या होता है कि जो एग्जाम अब आ रहे हैं उनके ट्रेंड पे ही बातें चीज चलती हैं कि भाई आपका आने वाले जो एग्जाम है वो कैसे होने वाले हैं। एक मिनट का वेट करेंगे। आवाज तो सभी को आ रही है मेरी? चलिए, तो ये आपके डिफरेंट टाइप के कोर्सेज चल रहे हैं, पहले थोड़ा सा प्रचार कर लेते हैं। तो वो कोर्सेज आप ले सकते हैं आ, आपके EverExam डॉट ओ आर जी पे जाके, तो उस पर हम बात करेंगे। टॉपर टॉक आपका होगा, आज नहीं होगा तो कल होगा, ठीक है। तो कल हम कर लेंगे, उनसे बात करिए हमने, तो उनसे आप कर लेंगे, जल्दी से हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पे आ गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पे आ गया कि one ton is equals to one ton कितना होता है, तो आप सबको पता है, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन पूछा है। वैसे ही जे का एग्जाम था, कुछ क्वेश्चन सब काफी सिंपल भी हैं, तो उनको जल्दी करेंगे। तो बच्चों को डाउट था कि सर इनके आंसर की आ गई है, तो बता दो कि कौन सा गलत है कौन सा सही है। तो वन टन बराबर आपका nine point eight one kilo newton के बराबर होता है, ये आपको पता है। Then answer is A, A इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। अब आपको अपने आप भी जवाब देने हैं जल्दी। लिखा हुआ है during the estimation and costing which the following deduction are not made. जब क्या करते हैं, जब आप एस्टिमेशन कॉस्टिंग करते हैं तो किसका डिडक्शन आप मेड नहीं करते हैं? इलेक्ट्रिफिकेशन वर्क का, बियरिंग ऑफ रूफ स्लैब का, कॉर्निस का और लिंटल ओवर ओपनिंग का। बताइए क्या आंसर इस क्वेश्चन का? बच्चे कहाँ गए आज? आज बच्चे मैच देख रहे हैं क्या? मैच है क्या आज? चलिए तो आंसर क्या होगा इसका? देखो क्या होता है, during the estimation costing which of these deduction are not made, इनमें से कौन सा आप डिडक्शन मेड नहीं करते हैं? तो जितने भी आपके इलेक्ट्रिफिकेशन के वर्क होते हैं उनमें डिडक्शन किया जाता है, जितने भी आपके लिंटन ओवर ओपनिंग की होती है उनके अंदर भी आपका डिडक्शन किया जाता है। लेकिन जो बियरिंग ऑफ रूफ स्लैब होता है कि आपके रूफ स्लैब के अंदर कितना बियरिंग है उसको डिडक्ट नहीं किया जाता। कॉर्निस के लिए भी डिडक्ट करते हैं हम कि भाई कितना एस्टिमेशन कॉस्टिंग हम कर सकते हैं। तो सी इसका answer for this question, C आपका करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट पे।
ठीक है, काफी अच्छे क्वेश्चन है कुछ, ठीक है, आपके एग्जाम में देखो आ सकते हैं ये क्वेश्चन, कहीं भी आ जाते हैं। ये क्वेश्चन क्या होते हैं जो आप आ रहे हैं अभी ट्रेंड में आ रहे हैं, वे क्वेश्चन आपको कई एग्जाम में दिखेंगे। चलिए क्या पूछा गया है आपसे, the tool which is used to measure the perpendicularity between the two walls to make a sure the brick are set an exact 90 degree is known as. तो क्या होता है जब आप, जब आप क्या करते हैं वॉल बनाते हैं, तो जो वॉल्स है उसकी परपेंडिकुलरिटी को मेजर करने के लिए आप एक इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं। वो इंस्ट्रूमेंट आपका क्या होगा, masonry square, masonry level, mason line और आपका स्ट्रेट एज। तो मैसनरी स्क्वायर हम यूज करते हैं, क्या यूज करते हैं, मैसनरी स्क्वायर हम यूज करते हैं फॉर दिस। वो आपका कुछ ऐसा होता है, आपने देखा भी होगा, कुछ इस टाइप का होता है, देखा है क्या आपने? ये क्या करता है, ये आपकी परपेंडिकुलरिटी ऑफ द वॉल को मेजर करता है। Then answer is A and A इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। बी बता रहे हैं काफी स्टूडेंट, ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। Subgrade of road shall be wall consolidated and compacted each with the camber of. तो जो आपका सबग्रेड ऑफ रोड है, यदि आप उसको कॉम्पैक्टेड करते हैं, कंसोलिडेट करते हैं, तो उसका जो कैम्बर की वैल्यू होती है, ये आपके आईआरसी का रिकमेंडेशन है कि सबग्रेड के लिए जो आपका कैम्बर होगा वो वन इन सिक्सटी हम रखते हैं, वन इन सिक्सटी की वैल्यू हम प्रोवाइड करते हैं। तो काफी मतलब क्वेश्चन को देख के काफी मुझे ये लगा कि इसमें बहुत सारी चीजें याद करने वाली पूछी गई थी इस पेपर में, जिनको याद होगा वही कर सकते हैं। तो हाँ, वो क्या होगा, वो आपका वन इन सिक्सटी डी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। कल की पीडीएफ नहीं मिली है सर, चलो कल की पीडीएफ मैं आपको डलवा दूँगा अभी आपके Telegram group पे, जिसका नाम है EverExam टैग के नाम से, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है ए थ्री हिंज्ड आर्च क्या होता है। जो थ्री हिंज, थ्री हिंज्ड आर्च होता है, जैसे आपने देखा भी होगा, यहाँ पे भी आपका एक हिंज होगा, एक यहाँ भी हिंज होगा और एक यहाँ भी हिंज होगा। तो ये जो आपका थ्री इंच आर्च होता है, ये आपका डिटर्मिनेट होगा, इंडिटर्मिनेट होगा, या फिर आपका statically indeterminate, indeterminate depending upon the loading because of central hinge, या फिर आपका determinate if the spring are at the same level. बताइए क्या आंसर है इस क्वेश्चन का। तो आपको पता होना चाहिए कि जो आपका थ्री हिंज आर्च होते हैं वो आपके स्टेटिकली डिटर्मिनेट होते हैं, it is a statically determinate. यदि ये बीच वाला हिंज नहीं होता तो ये आपके स्टेटिकली डिटर्मिनेट हो जाते हैं, लेकिन अब by the help of the support reaction हम इनको कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मोमेंट की वैल्यू जीरो होगी और यहाँ पे तो मोमेंट की वैल्यू वैल्यू जीरो है। ठीक है, तो आंसर क्या है, बी एंड बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट, तो ये जे वाले बच्चों के लिए ज्या-, ज्यादा वैसे सही अप्रोप्रिएट है, जो डिप्लोमा वाले स्टूडेंट है उनका हिसाब से ही पेपर बनाया गया था ये। चलिए, Uh, a compressive force is considered negative when the members produce tension, the member produce bending moment, the member produce torque, the member produce shear force. वो पूछ रहा है जो compressive force है उसको आप नेगेटिव कब कंसीडर करते हैं।
कब आप उसको नेगेटिव कंसीडर करते हैं कंप्रेसिव फोर्स को? देखो क्या है कि मान लो मेरे पास एक एक मेंबर है और इस मेंबर पे मैंने कंप्रेसिव फोर्स को अंदर की साइड नेगेटिव माना, एफ को मैंने इसको माना कि भाई मेरा ये क्या है, ये मेरा जो कंप्रेसिव फोर्स है वो मेरा ये आ रहा है। अब क्या हुआ कि इसके हिसाब से एफ की वैल्यू कुछ आई होगी, अब मान लो वो आ गई नेगेटिव, तो इसका सीधा सा मतलब ये है कि जो हमने सिंबल माने हैं उसके अपोजिट आपका रिएक्शन हो रहा है, उसके अपोजिट आपका रिएक्शन हो रहा है। ऐसे करते हैं ना भाई, सिंपली सपोर्टेड बीम में यदि यहाँ, यदि मैं यहाँ पे पी लोड निकाल रहा हूँ और ये पी लोड आपका उल्टा आ गया, तो मतलब ये है कि जो आपने अपवर्ड माना है वो डाउनवर्ड है, तो मतलब क्या हुआ, the member produce a tension. यदि कंप्रेसिव फोर्स नेगेटिव आया मतलब क्या है कि टेंशन प्रोड्यूस हो रहा है। तो आंसर क्या है, ए एंड ए इसका answer for this question. Simple question था, ए टेंशन, ठीक है। बहुत वैरायटी आ रही है वैसे कोई आंसर में आप सभी के, बहुत ज्यादा वैरायटी आ रही है, ऐसा क्यों हो रहा है भाई? नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि flakiness index and elongation index test is not applicable to aggregate size smaller than. क्या होता है फ्लैकीनेस इंडेक्स? जो आपका लीस्ट डायमेंशन होगा, least dimension, least dimension is less than three by fifth of mean dimension, ये होता है ना, मीन डायमेंशन से आपका थ्री बाई फिफ्थ होता है। तो यदि ऐसा हो रहा है तो इसका एक रिकमेंडेशन होता है कि जो आप लगा रहे हैं फ्लैकीनेस इंडेक्स की वैल्यू या एलोंगनेस इंडेक्स को आप कर रहे हैं वो तभी कर सकते हैं जब आपका जो साइज ऑफ द एग्रीगेट होगा वो 6.35 mm से बड़ा होगा। तो छोटे पे हम इसको एप्लीकेबल नहीं कर सकते। तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा बी एंड बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं आगे। नेक्स्ट, ये एस्टिमेशन कॉस्टिंग के काफी क्वेश्चन आए थे एग्जाम में, थ्री बाई फिफ्थ और वन पॉइंट एट टाइम्स, बिल्कुल सही बात। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, जवाब देंगे कि the term by which the contractor is paid for a specifically instructed work on the basis of cost of labour, material and the plant plus markup for the overhead and the profit is known as. क्या बोलते हैं उसको? जो आपका कॉन्ट्रैक्टर है वो कुछ पेड करता है, ठीक है, जो काम आपने किया उसमें आपके बहुत सारे काम होते हैं, कॉस्ट ऑफ लेबर आती है, मटेरियल आता है, प्लांट आता है और कुछ ओवरहेड कॉस्ट आते हैं जो आपकी इनडायरेक्ट कॉस्ट होती है। क्या होती है ये? ये आपकी इनडायरेक्ट कॉस्ट होती है। तो ये जो आपकी इनडायरेक्ट कॉस्ट आई है इनको हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं इनको? तो इनको हम बोलते हैं day work. Day work is correct answer for this question. It is not a item rate. ये आपका आइटम रेट नहीं है, बहुत सारे स्टूडेंट आइटम रेट बता रहे होंगे पर आइटम रेट नहीं होता है, it is a day work. आ रही बात में आप सभी को? चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
The principle of superposition is valid only if the material is. क्या होता है, आपने यदि क्लास आपने सोरभ सर की जो क्लास है उसको अच्छे से किया होगा तो हाँ, गुड, गुड इवनिंग जी विशेष। चलिए, यदि आपने ये क्वेश्चन अच्छे से किया होगा आपकी क्लास में, सोरभ सर की क्लास में, तो आपको पता होगा कि क्या मतलब होता है उस चीज का, कि प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन क्या होता है। देखो प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन आपके दो चीजों पर डिपेंड करता है। पहली बात ये कि जो डिफॉर्मेशन है वो बहुत स्मॉल होना चाहिए, स्मॉल डिफॉर्मेशन, स्मॉल डिफॉर्मेशन, और दूसरा जो आपका हुक्स लॉ है वो वैलिड होना चाहिए, हुक्स लॉ आपका वैलिड होना चाहिए। ये दो सिंबल्स आपको बताना चाहिए, दो आपको स्टेटमेंट बताना चाहिए। तो यदि प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन क्या करते हैं कि यदि मुझे कुछ मान लो कि क्या गया, आपका टेम्परेचर की भी बढ़ रहा है और लोड की वजह से भी आपके प्रिस्मेटिक बीम में कुछ ना कुछ चेंज हो रहा है, तो हम क्या करते हैं उनको सेपरेटली निकाल लेते हैं कि भाई फोर्स की वजह से ये हुआ और टेम्परेचर चेंज की वजह से ये हुआ, फिर उन सबको जोड़ देते हैं। तो क्या होता है वो आपका होता है सुपरपोजिशन का प्रिंसिपल, कि सबको सेपरेटली निकाल लो फिर बाद में सबको ऐड कर देना है जो उनके हिसाब से कि उनका क्या नेगेटिव और पॉजिटिव वैल्यू है। ओके, तो क्या होगा कि the principle of superposition is valid only if the material is stress strain curve is linear, then answer is D. D is answer for this question. Deformation कम होना चाहिए और हुक्स लॉ वैलिड होना चाहिए। मतलब क्या हुआ कि जो स्ट्रेस स्ट्रेन रिलेशनशिप है वो आपकी लीनियर रहेगी। ओके, तो आंसर क्या है आपका? आंसर आपका हो जाएगा D, and D is answer for this question. चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट, हाँ sir, C and D meaning almost same ही है ना सर। इलास्टिक, देखो प्रोपोर्शनल लिमिट और इलास्टिक लिमिट में डिफरेंस होता है ना, तो हम क्या मानेंगे स्ट्रेस स्ट्रेन के जो रिलेशनशिप है उसको लीनियर मानते हैं और वो प्रोपोर्शनल लिमिट तक होती है, नॉट इलास्टिक लिमिट, ठीक है। इसलिए मैंने इसका जो आंसर लगाया वो मैंने इसका डी लगाया है। चलिए क्या आंसर है इसका क्वेश्चन का जवाब देंगे। Shear strain stress upon shear strain क्या होती है? वो शियर मॉडुलस होता है। निकम्मो मतलब मुझे चुल्लू भर पानी के अंदर डूब के मर जाना चाहिए यदि आप इतने छोटे छोटे सवाल को गलत कर रहे हैं, ठीक है। जो इस क्वेश्चन का आंसर गलत कर रहे हैं वो सबको हवन करना चाहिए, हवन करेंगे, हवन करेंगे करना चाहिए। देखो the bulk modulus is defined as a ratio of, bulk modulus क्या होता है? बल्क मॉडुलस को हम के बोलते हैं। This is change in pressure upon the change in volume upon the original volume. तो क्या होगा? Volumetric stress divide by the volumetric strain, this is the bulk modulus and answer is C, and C is answer for this question. आ रही बात समझ सभी को? बीपीएससी ए की प्रिपरेशन कराइए सर, ठीक है भाई साहब वो भी करा देंगे। मंकी दिखाइए, मंकी नहीं दिखेगा अब आपको, मंकी अभी क्वारंटीन चल रहा है, अभी आएँगे वो क्वारंटीन से तब आपको दिखाएँगे। चलिए नेक्स्ट है आपका, काफी अच्छे क्वेश्चन में कुछ नए क्वेश्चन भी देखने को मिले इस पेपर में मुझे, और हाँ वो आपको एग्जाम में आ सकते हैं।
बोलिए क्या आंसर इस क्वेश्चन का जवाब देंगे? बोला गया आपसे which of the following concrete has the ability to heal it crack. इनमें से कौन सी कंक्रीट की एबिलिटी होती है कि वो अपने हील इट्स क्रैक, हील मतलब क्या होता है कि अपने जो क्रैक्स हैं उनको भर जाता है। मान लो क्या हुआ, कंक्रीट में कुछ ना कुछ क्रैक बन गए, लेकिन क्या होता है यदि कंक्रीट के अंदर ये एबिलिटी है कि वो अपने क्रैक्स को भर सकता है तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हील इट्स कंक्रीट। तो क्या बोलेंगे उसको, उसको हम बोलते हैं shotcrete, bacterial concrete, high performance concrete, self compact concrete. क्या आंसर है इसका? तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का आंसर डी बता रहे होंगे, बट डी इसका आंसर नहीं है। आंसर है इसका बैक्टीरियल कंक्रीट। बैक्टीरियल कंक्रीट इसका आंसर होता है। सेल्फ कॉम्पैक्ट का मतलब ये होता है कि, कि आपको एयर वॉइड्स रिमूव करने हैं, लेकिन ये जो क्रैक बनने की बात कर रहा है ना, ये आपके जमने की बात कर रहा है। जमने के बाद क्या होता है कि आपके कंक्रीट के अंदर कुछ क्रैक बन जाते हैं, लेकिन जो बैक्टीरियल कंक्रीट होगा वो क्या करता है कि बाहर से जो आपका CO2 है और जो एयर है उसकी रिएक्शन करा के बाहर से आपका जो लाइम की क्वांटिटी है आपके कंक्रीट के अंदर उसको बना के रखता है, जिससे कि क्या हो जो क्रैक्स हैं वो बढ़ जाते हैं वहां पे। तो ये बैक्टीरियल कंक्रीट के अंदर होता है। किसके अंदर होगा? बैक्टीरियल कंक्रीट के अंदर होता है। चलें आगे, चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट नहीं, इसके रोज ऑफ आर, ये ऑप्शन गलत हैं, इसके ऑप्शन आपके गलत हैं इसके, ठीक है, बस वैसे क्वेश्चन दे दिया मैंने, ये ऑप्शन इसके गलत है। अच्छा सर, मैंने IRCON में कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब ज्वाइन किया, कोई बात, अच्छी बात है भाई, अच्छी बात है, ठीक है। देखो क्या होता है कि जॉब को, को ज्वाइन करने से बहुत सारे फायदे होते हैं कि आपका जो माइंड है वो फ्रेश रहता है, और आप जब, जब पढ़ाई करने बैठोगे तो आपके दिमाग में कुछ चीज नहीं चलेंगी, तो ये काफी अच्छा है। चलिए नेक्स्ट है आपका the rows of a arches continuation is called. मान लो क्या है कि आपका जो आर्च है उसका जो कॉन्टिन्यूएशन है उनको मिला के हम क्या बोलते हैं, उनको मिला के जो टर्म्स बोला जाता है वो आपका होता है आर्केड। इनको क्या बोलते हैं, आर्केड बोलते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में आर्चीज से काफी क्वेश्चन आए थे। यदि आपने मेरी जो क्लास है आर्चीज वाली क्लास देखी होगी तो मैं 100% आपको शो कर सकता हूं कि आपने सारे क्वेश्चन इसके अंदर किए होंगे, ठीक है। बस वो ये कि पढ़ना पड़ेगा ना यार आपको, मैं आपको घर जाके एक ही क्वेश्चन तो पढ़ाऊंगा नहीं, पर यदि आपने पच्चीस अच्छे पढ़े होंगे आर्चीज के क्वेश्चन तो वहां से सारे क्वेश्चन आए हैं। आर्केड, उसको हम आर्केड बोलते हैं। चलते हैं नेक्स्ट पे। वैसे वही आ गया, हाँ ये आ गया क्वेश्चन, कोई बात नहीं। तो आंसर क्या है इसका? आंसर है आपका आर्केड, सी इसका answer for this question. Next, next question आपके स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है which the following is not a type of equilibrium. इनमें से कौन सा आपका टाइप ऑफ इक्विलिब्रियम नहीं होता है? अनस्टेबल, स्टेबल, न्यूट्रल इक्विलिब्रियम। ये तो बिल्कुल मतलब ऐसे क्वेश्चन भी यदि आप गलत करके आ रहे हैं ना तो सही में देखता हूं मैं कोई गलत कर रहा है क्या क्वेश्चन। विक्रम, ए विक्रम, तुमको विक्रम बना देंगे हम।
बताओ, सी बता रहे हैं, हद हो गई कति। देखो which of following is not a type of equilibrium, इसको हम बोलते हैं नेगेटिव इक्विलिब्रियम, कभी भी यूज में नहीं आता है। नेगेटिव इक्विलिब्रियम का क्या मतलब होता है? या तो पॉजिटिव होगा, या तो आपका स्टेबल होगा, या फिर आपका अनस्टेबल होगा, या न्यूट्रल होगा। ये क्या होता है नेगेटिव? चलिए चलिए देखो ये कुछ, ये कुछ आपके <laughs> रटने वाले क्वेश्चंस हैं। The method of tension coefficient developed by, तो जब हम मेथड, जब हम टेंशन मेंबर के बारे में पता करते हैं तो हम कुछ टेंशन कोएफिशिएंट को यूज करते हैं अल्फा टाइप के। तो वो जो डेवलप किए थे वो आरवी साउथ वेल ने यूज किए थे। तो मुझे लगता है कि बहुत सारे स्टूडेंट कर पाए होंगे, क्योंकि यार ना, नाम टर्जागी का नाम तो फेमस है, पर यार ये कौन याद करता है, ये कौन याद करता है? ठीक है ठीक है, ठीक भाई पुनीत अग्रवाल जी, हम आपका सपोर्ट करेंगे। हाँ ठीक है, हम आपका सपोर्ट करेंगे, कोई टेंशन नहीं है। आप बता देना मुझे टाइमिंग क्या है, लिख देना कमेंट सेक्शन में, हम आपको सपोर्ट करेंगे। बोलिए, the moment area yield, moment area theorem आपने पढ़ी है कि मोमेंट एरिया थ्योरम आपकी क्या होती है। उस मोमेंट एरिया थ्योरम के अकॉर्डिंग वो आपका जो मोमेंट एरिया थ्योरम है वो, वो आपका स्लोप निकालती है, ओनली डिफ्लेक्शन निकालती है, इलास्टिक कर्व निकालती है, या स्लोप एंड डिफ्लेक्शन दोनों को कैलकुलेट करती है। तो मोमेंट एरिया थ्योरम आपका slope and deflection in the beam, beam के केस में आप स्लोप एंड डिफ्लेक्शन निकाल सकते हैं आ, आपका मोमेंट एरिया के, मोमेंट एरिया करके। लेकिन बात यह है, कंडीशन ये होनी चाहिए कि इसके अंदर कोई भी हिंज नहीं होना चाहिए। यदि कोई हिंज हुआ तो एरिया थ्री जो आपका मोमेंट एरिया मेथड है वो लग, नहीं लगा पाते और वो आपका अप्रोप्रिएट नहीं रहेगा। तो आंसर क्या है इसका? डी एंड डी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट रिजल्ट निकलवा दो, अप्रोच आपकी अप्रोच होगी नहीं। मैंने बात भी करी है तो उन्होंने अभी तो यार मुझे कोई कुछ क्लियरिटी नहीं है, बच्चों ने परेशान कर रखा है उनको फोन कर करके। आ, उन्होंने यही बोला है कि सर अभी टाइम लगेगा थोड़ा सा, अब पता नहीं क्या है क्या नहीं है। ठीक है, मैं कल मैं कुछ एक वीडियो बनाता हूँ इस पे भी, और आपको ट्विटर पे भी आना है, मैं आपको टाइम भी टाइम बता देना मुझे, आपको जो आपने टाइम फिक्स रखा है उसी के हिसाब से करेंगे। ओके चलिए, इफ अ बल्क मॉडुलस आपको दे रखा है 80, रिजिडिटी मॉडुलस आपको दे रखा है 48, determine the Young modulus. Simple सा है ये तो, बस क्या करना है इसमें, देखो आपके पास क्या है, आपके पास बल्क मॉडुलस दे रखा है, के दे रखा है, आपको जी दे रखा है, 80 दे रखा है, G N per metre square, ये दे रखा है 48 G N per metre square. या तो आपको फॉर्मूला याद हो सीधा ही ई निकालने का, या नहीं भी आता है तो एक काम करो, इक्वल्स टू क्या होता है, इक्वल्स टू थ्री के वन माइनस के टू म्यू, और equals to two G one plus के म्यू। यहां से म्यू निकाल लो और म्यू की वैल्यू किसी के अंदर पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। वैसे जो इसका आंसर आएगा वो आएगा 120 के करीब, 120 के करीब आएगा, क्योंकि म्यू की वैल्यू 0.25 आएगी, म्यू की वैल्यू 0.25। ठीक है, तो आंसर 120 के करीब आएगा। बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। या आपको डायरेक्ट फॉर्मूला भी आता है तो डायरेक्ट फॉर्मूले से कर सकते हैं। ओके चलते नेक्स्ट पे। लिख रहा है the line life of a country wood in a work in building 15 years, 2 years, 30 years and 7 years. बोलिए जो वुड आप यूज करते हैं, ठीक करवा रहा हूं मैं आपको, कल भी मैं क्वेश्चन लेके आऊंगा मुकेश जी आपके लिए, आ, जो आपका सर्वे क्वेश्चन है तो आप टेंशन मत लीजिए उसकी। हाँ चलो मैं एक उस पर वीडियो बनाता हूँ एक, और आप सबको सपोर्ट करना उस पर भी, और उसको लेके जाएंगे। चलिए क्या आंसर है इसका, the life of country wood is work in buildings of. देखो क्या होता है, जो आपका लाइफ ऑफ कंट्री वुड होती है तो कुछ जगह तो इसका आंसर 30 दिया हुआ है, कुछ जगह इसका 15 ईयर्स दिया हुआ है, 15 ईयर्स दिया हुआ है। अब इसमें आपने दोनों में ऑप्शन दे रखा है, 15 भी दे रखा है, 30 भी दे रखा है। तो कंट्री वुड का जो वर्क बिल्डिंग्स रहेंगी वो तीस, तीस, आ, साल के लिए हम इसको डिजाइन करते हैं। सी इसका answer for this question, C आपका करेक्ट आंसर होगा, not A, सी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। ठीक है, तो 30 साल के लिए हम क्या करते हैं, डिजाइन करते हैं। चलिए नेक्स्ट आपका ये fix beam loaded in transversely is statically indeterminate by, ये आपका स्ट्रक्चर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन में देखो क्या पूछा गया है, काफी सही क्वेश्चन है ये वाला। ठीक है, SSC JE hashtag SSC JE 2018 result, ठीक है, ये, ये रखेंगे प्रभात सिंह। मुझे ना एक बार कमेंट भी कर, जब क्लास खत्म हो जाए ना मुझे कमेंट कर देना इसको, मैं इसको कॉपी करके वहां पे पेस्ट कर देंगे। चलिए अब देखो क्या होगा कि मान लो मेरे पास ये क्या है, ये मेरे पास फिक्स बीम है। फिक्स बीम में आपने यहाँ पे पी लोड लगाया, जब पी लोड लगता है तो देखो ये आपका क्या है, ये आपका फिक्स सेक्शन है, तो फिक्स पे आपके तीन, अ, रिएक्शंस रहेंगी, या तो आपका ये रहेगा, या आपका मोमेंट रहेगा, या ये रहेगा। लेकिन यदि आपका जो लोड है वो सिर्फ ट्रांसवर्सली लोड लग रहा है तो इसका कोई मतलब नहीं है, ये आपका जीरो हो जाएगा और ये भी आपका जीरो हो जाएगा। तो बचे कितने आपके पास, चार तो अननोन्स हैं और दो आपके पास इक्विलिब्रियम इक्वेशन होगी, वर्टिकल वाली और मोमेंट वाली, summation of F Y equals to zero और summation of moment equals to zero. तो बचे कितने, बचे आपके दो, तो 2 डिग्री ऑफ इंडिटरमिनेसी इसके अंदर है और बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्या आंसर है इसका बोलिए। Uh, which, which of the survey that is done for determine the quantity for designing for engineering works। जितने भी आपके इंजीनियरिंग वर्क्स होते हैं उनको डिजाइन करने के लिए हम कौन सर्वे करते हैं, जब उसने पहले इंजीनियरिंग बोल दिया तो इंजीनियरिंग सर्वे करेंगे। सी is answer for this question. ऐसे क्वेश्चन क्यों बनाते हैं ये लोग, ठीक है। तो आंसर क्या है आपका, <laughs> आंसर आपका हो जाएगा सी एंड सी is answer for this question. चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट नेक्स्ट करिए, क्वेश्चन में आपसे बोला गया है a brick having a full length and thickness but half the width of a full brick is known as. क्या बोल रहा है ये कि मान लो मेरे पास ये एक ब्रिक है, इस ब्रिक को मैं कैसे काटूं कि जो उसका लेंथ है वो तो फुल रहे, तो मैं ऐसे ही काटूंगा। तो मैंने इसको कैसे काटा तो जो लेंथ है तो लेंथ तो एल ही रहेगी, लेकिन जो विड्थ होगी वो आपकी डब्ल्यू बाई टू हो जाएगी। तो ये क्या होते हैं, कौन से क्लोजर होते हैं, कौन से क्लोजर होते हैं? किंग क्लोजर बता रहे हैं, मतलब डू मरने की भी जगह नहीं है मेरे पास। आंसर क्या है? आंसर है आपका क्वीन क्लोजर, क्वीन क्लोजर। जो स्टूडेंट इसका आंसर किंग क्लोजर बता रहे हैं उनको लिए बता देता हूं मैं आपको दोबारा से, फिर भी मतलब कितने पढ़ा लो आप सभी को, गलती तो फिर भी करोगे आप। क्या होता है इसमें, आप लेंथ को भी हाफ काटते हैं और विड्थ को भी हाफ काटते हैं, तो दोनों को काट देते हैं तो ये वाला पोर्शन निकल जाता है बाहर, उसको हम बोलते हैं कि ये आपका किंग क्लोजर है। आ रही बात समझ आपको? तो आंसर क्या है आपका? आंसर है आपका डी, मतलब मजे ले रहे हैं, महलों की रानी। ठीक है, अब पता नहीं है, मुझे पता नहीं लग रहा कि कौन से, कौन से सब्जेक्ट का क्वेश्चन पूछा है ये, तो बताएंगे इसका जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, बोलिए। चलिए, क्या है आपका? Energy dissipation. Which effect of radiation on a material which heat the things on which radiation fall. तो मुझे नहीं पता है कौन से टॉपिक का आंसर है, पर यदि रेडिएशन की बात करेगा तो रेडिएशन को कंट्रोल करने के लिए हम एनर्जी डिसिपेटर को यूज कर सकते हैं। Then answer is C and C इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते नेक्स्ट पे। वेरी नाइस क्वेश्चन और क्लास में करवा रखा है, ध्यान से पढ़ोगे तो क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको एग्जाम में। बताइए आंसर इसका। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, जवाब देंगे। चलिए क्या आंसर इसका, आंसर बोलिए।
क्वेश्चन में आपसे बोला गया है, in a optical characteristic of a telescope which compound lens free from spherical aberration is termed as. देखो क्या होता है, आपके जब लेंस की बात करते हैं तो आपके लेंस के अंदर दो, आ, दो टाइप के जो डिफेक्ट है वो आते हैं। एक आपका होता है एब्रिएशन डिफेक्ट, एक होता है आपका क्रोमेटिक, ठीक है, क्रोमेटाइजेशन का डिफेक्ट। तो यदि आपका, आपके क्या हुआ कि जो स्पेरिकल सरफेस है, आपके लेंस की जो स्पेरिकल सरफेस है उसकी वजह से जो डिफेक्ट हो रहा है उसको हम एब्रिएशंस बोल देते हैं, स्पेरिकल एब्रिएशंस। और उसको दूर करने के लिए हम उसको बोल देते हैं कि इज इज एप्लेंटेशन। क्या बोल देते हैं इसको? तो क्या बोल देते हैं इसको? हम बोल देते हैं एप्लेंटेशन, यदि आपका डिफेक्ट नहीं हो रहा है, यदि उसको दूर करना है तो, ठीक है। यदि आपका अक्रोमेटिज्म क्या होता है कि जो आपकी सनलाइट आती है, जो इसके अंदर लाइट आएगी वो आपके सात रंग में बिखर जाएगी और आपको अपने जहां भी इमेज बन रही होगी वहां पे आपको रेनबो बना हुआ दिखाई दे रहा होगा। तो यदि मुझे उसको दूर करना है उसको हम बोलते हैं एक्रोमेटाइज्म, ठीक है। तो ये दोनों दोनों चीज आपको पता होना चाहिए कि what are difference between them. तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा सी, एंड सी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। ये क्वेश्चन करवा रखा है क्लास में भी मैंने। चलिए ये मैकेनिक्स का क्वेश्चन है, बताइए आंसर। नेक्स्ट, नहीं समझे सर, देखो कुछ नहीं होता। यदि मेरा लेंस है, ठीक है, इस लेंस के अंदर ये जो स्पेरिकल पोर्शन है ना, स्पेरिकल पोर्शन है, इसकी वजह से डिफेक्ट आ जाते हैं भाई। हर, हर, हर इसकी जो कर्वेचर है वो हर पॉइंट पे चेंज हो रही है। तो क्या बोल देते हैं इसको? इसको हम बोल देते हैं कि ये आपका स्पेरिकल एब्रिएशन है और उसको दूर करने की जो टेक्निक होती है उसको हम एप्लेंटेशन बोलते हैं। दूसरा आपका होता है कि ज-, ज-, यदि आपका जो सनलाइट है, सनलाइट है वो आपका आई और वो आपके सात रंगों में बिखर गई, तो उसकी वजह से क्या होता है कि जहां पे इमेज बन रही होती है वहां पे रेनबो बन जाता है और वो आपको दिखेगा नहीं क्लियर पिक्चर क्या है। तो उसको हम बोलते हैं कि क्रोमेटिज्म का एरर है ये। उसको दूर करने की जो टेक्निक होती है उसको हम एक्रोमेटिज्म बोलते हैं और स्पेरिकल को दूर करने के, के लिए हम बोलते हैं एप्लेंटेशन। इनको जो जोड़ने का तरीका होता है वो आपका होता है कि आपको कनाडा बैल्सम यूज करना पड़ता है। कनाडा बैल्सम क्या है कि एक ऐसा ग्लू होता है जिसमें आपके दोनों लेंस, ये लेंस भी और ये लेंस भी, दोनों लेंस को आपको इनके बीच में चिपकाना पड़ता है। ये होते हैं तरीके। पूरी कहानी बता दी मैंने आपको इसकी। बोलिए क्या आंसर इस क्वेश्चन का जवाब देंगे? बोल गया आपसे which the following force the body may be in equilibrium if the sum of the forces acting on a body is zero. तो यदि आपका जो body, if the sum of all the forces acting on the body is zero, तो हम जो आपके सारे सारे, आ, equilibrium if the sum of all the forces क्या हो जाएंगे, कॉन्करेंट हो जाएंगे। फिर तो कॉन्करेंट कौन से पॉइंट होते हैं कि एक पॉइंट से पास हो रहे हो, ठीक है। तो सारे सारे जो आपके पार्टिकल्स होंगे वो एक ही पॉइंट पे जाके लग रहे होंगे, इनको हम कॉन्करेंट बोलते हैं। आंसर क्या है आपका? आंसर है बी, एंड बी is answer for this question. चलते हैं नेक्स्ट पे।
नेक्स्ट कनाडा, हाँ बिल्सम। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। Moment is considered positive and it's act, हाँ कर दूंगा मैं। मुकेश ठाकुर जी मुझे बताना एक बार कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने हैं या फिर सब्जेक्टिव करने हैं। ऑब्जेक्टिव करने हैं तो बता देना एक बार। बोलिए, a moment is considered positive when it act on a member end. Zero, normal, normal moment is considered positive, fixed moment is considered positive when act member, when it's act on the member end. देखो यदि फिक्स की बात करेंगे तो फिक्स्ड एंड पे तो आपका मोमेंट की वैल्यू पॉजिटिव हो सकती है, नेगेटिव हो सकती है, लेकिन यदि आपका ट्विस्टिंग मोमेंट लग रहा होगा तो ट्विस्टिंग मोमेंट को हम बोल सकते हैं कि ये आपकी वैल्यू क्या होता है। यदि हम थंब रूल यूज करेंगे, यदि ये अंदर साइड जा रहा होगा तो उसको हम पॉजिटिव ऐड करते हैं, यदि बाहर साइड जा रहा होगा तो हम उसको नेगेटिव करते हैं। तो आपके यदि व्हेन द एक्ट मेंबर के एंड पे एक्ट कर रहा है तो उसको हम ट्विस्ट मोमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्विस्ट मोमेंट बोलते हैं। तो आंसर क्या होगा? आंसर हो जाएगा सी, एंड सी is answer for this question. Fixed moment is not consider the positive, क्योंकि ये आपका नेगेटिव पॉजिटिव दोनों हो सकते हैं। चलें आगे, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Poisson ratio is defined as the ratio of, बहुत ही, अ, सड़ा हुआ क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम में पूछा जाता है यही, तो इट इज वेरी सड़ा हुआ क्वेश्चन, देख के मारो इसको। तो क्वेश्चन में आपसे बोला गया है the Poisson ratio is defined as the ratio of longitudinal strain, lateral strain by the longitudinal strain, linear strain by the volumetric strain, lateral strain by the volumetric strain. क्या होता है पॉइजन रेशियो, कैसे हम डिफाइन करते हैं? तो पॉइजन रेशियो क्या होता है, ये आपका क्या होगा, म्यू इक्वल्स टू माइनस के lateral strain divided by longitudinal strain, longitudinal strain. तो आंसर क्या है आपका, lateral strain by longitudinal strain, and B इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट अब आ गए बिल्डिंग मटेरियल की क्वेश्चन। बिल्डिंग मटेरियल क्वेश्चन यदि आपने नहीं करके आए तो भैया हवा नहीं करना पड़ेगा फिर तो। अच्छा ऑब्जेक्टिव टाइप आते हैं फिर, ठीक है भेज दूंगा मैं। Which equipment is used for finding the soundness of a cement? Le Chatelier apparatus, Vicat apparatus, Pycnometer apparatus and the permeability apparatus. बताओ मुझे कि जो साउंडनेस ऑफ सीमेंट निकालते हैं कि फ्री लाइन की वजह से कितना वॉल्यूम चेंज हुआ, तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है ये तो, और आपको पता ही है इसका आंसर क्या है, it is a Le Chatelier apparatus use किया जाता है, एंड ए इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं आगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे बोला गया है ए इन्फ्लुएंस लाइन, थोड़ा बड़ा कर देता हूं इसको। बोला गया आपसे a influence line for a structure function is used to obtain the maximum value because uniformity distributed load only, single point load, series of concentrated load. बताइए जो आप आईएलडी बनाते हैं वो आईएलडी आप किसके लिए बनाएंगे? या obtaining maximum value because of uniformity distributed load की वजह से मिलेगा मैक्सिमम आपको, सिंगल पॉइंट लोड की वजह से मिलेगा, या सीरीज ऑफ कंसंट्रेटेड लोड की वजह से मिलेगा। तो आपका जो म्यूलर ब्रेस्लो प्रिंसिपल है, क्या आपका जो म्यूलर ब्रेस्लो प्रिंसिपल है उसके अकॉर्डिंग आप यूडीएल में निकाल सकते हैं, पॉइंट लोड में निकाल सकते हैं और कंसंट्रेटेड लोड में भी निकाल सकते हैं। तो आंसर तो तीनों होने चाहिए, ये तो बोला नहीं कि इसमें मैक्सिमम होगा, पर तीनों दे रखे हैं answer. Then answer is C and C is answer for this question. ठीक है, तो थोड़ा क्वेश्चन घुमा के पूछा था इन्होंने, सी आपका करेक्ट आंसर होगा, सब में निकाल सकते हैं। चलें आगे करिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। इन्फ्लुएंस लाइन क्या होती है कि आपका रिएक्शन, आपके बेंडिंग मोमेंट और आपके शियर फोर्स का जो वेरिएशन है बीम में वो कैसा है, उसको डिफाइन करने के लिए हम इन्फ्लुएंस लाइन को यूज करते हैं। बोलिए, यूपीएससी ए के आंसर की आ जाएगी आपकी जनवरी में, टेंशन मत लीजिए उसकी। बोलो, the outer curve which is bound the upper edge of the arch is known as. तो आपको पता है कि इंट्रोडस और एक्सोडस क्या होते हैं आपके आर्चेस के अंदर। तो ये जो पार्ट होता है इसको हम इंट्रोडस बोलते हैं और ये आपका एक्सोडस पार्ट होता है। तो जो अपर एज पे होगा वो क्या होगा, वो आपका एक्सोडस होगा। तो आंसर क्या होगा, डी, एंड डी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। ये क्वेश्चन मैंने क्लास में करवा रखे हैं आपको, क्वेश्चन मैं आपको करा रखे हैं क्लास में। चलिए नेक्स्ट, ठीक है, पेपर तो काफी इजी लग रहा है मुझे वैसे, कुछ क्वेश्चन ही आपके जो बिल्कुल नए से क्वेश्चन थे और सब तो आपके इजी हैं। सब ऊपर से जा रहा है, ये तो सिंपल से है, ऊपर से क्या जाएगा इसमें। ए स्लोप ऑफ कैंटिलीवर बीम, ये आपका कैंटिलीवर बीम है और यहाँ पे आपका कंसंट्रेटेड लोड पी लग रहा है। तो यदि मैं आपका देखूं कि यहाँ पे आपका डिफ्लेक्शन डेल्टा है और स्लोप आपका थीटा है, तो डेल्टा क्या होता है, डेल्टा आपका हो जाएगा P L cube upon three I due to the unit load, और थीटा कितना होगा, थीटा आपका हो जाएगा P L square upon two E I. तो आंसर क्या हो गया, आंसर हो जाएगा इस वाले केस में स्लोप पूछा है आपसे, P L square by two E I, तो आंसर हो गया डी, एंड डी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। ठीक है, सिंपल सा है, तो कुछ बी बता रहे हैं। पी एल बाई ई आई क्यों होगा बताओ मुझे, कंसंट्रेटेड लोड पूछा है, ध्यान से पढ़ो ना क्वेश्चन को। यदि मोमेंट होता, यदि आपका मोमेंट होता तब हम बोलते हैं ना कि एम एल बाई ई आई हो गया आपका। ध्यान से पढ़ना है क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे।
नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, levelling in which level on which side of the main line is at right angle to that line. देखो मान लो कि आपके पास ये एक रोड है और ये जो आपकी सेंटर लाइन है ये आपकी मेन सर्वे लाइन है, मेन सर्वे लाइन है। अब ये बोल रहा है कि इस मेन सर्वे लाइन पे, मेन सर्वे लाइन के जो परपेंडिकुलर आप लेवलिंग करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, जो उसके परपेंडिकुलर जो हम लेवलिंग करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, करवाया क्लास में क्वेश्चन ये भी। तो क्या बोलते हैं उसको, उसको हम बोलते हैं क्रॉस सेक्शन लेवलिंग। यहां से पॉइंट डालेंगे, यहां पे डालेंगे, यहां पे डालेंगे, यहां पे डालेंगे, इसको हम बोलते हैं cross sectional levelling, cross section levelling and the answer is D, and D is answer for this question. चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। बोला गया आपसे which material has a composite structure which is layered structure formed agglutinated by a different sheet. जब क्या होता है कि मान लो आपको एक, एक स्ट्रक्चर बनानी है, उसमें आपने क्या किया कि बहुत सारी जो स्ट्रक्चर शीट थी उनको आपने ग्लूज किया, तो उसको हम क्या बोलते हैं, एग्लूटेड बोलते हैं। तो क्या बोलेंगे उसको, उसको हम बोलते हैं लैमिनेटेड स्ट्रक्चर। जैसे हम क्या करते हैं, लैमिनेटेड बनाते हैं आपके किस में, प्लाईवुड में भी लैमिनेटेड बनाते हैं, ऐसे आप कंपोजिट मटेरियल के अंदर बना सकते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी, एंड सी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। वैसे सर्वे के काफी अच्छे क्वेश्चन आए हैं इसमें। Bring the face of telescope from right to left and vice versa. क्या होता है कि जो आपका टेलीस्कोप है उसकी एक्सिस को आप घुमा रहे हैं, ठीक है, तो, uh, bring the face of telescope from right to left, आपने उसको राइट टू लेफ्ट किया, मतलब क्या है, जो आपका वर्टिकल सर्कल है वो कहाँ पे रखा हुआ है उसके अकॉर्डिंग आप टेलीस्कोप की सरफेस को बर-, घुमा देते हैं, या तो आप ऐसे घुमाओ या फिर आप उसको ऐसे घुमाओ। तो ये क्या होते हैं, ये क्या होंगे, it is changing the faces. तो it is not a transiting. Transiting क्या होती है, ट्रांजिटिंग मतलब ये होता है कि आप अपने, आप अपने जो टेलीस्कोप है उसकी एक्सिस को रोटेट कर रहे हैं। यहाँ पे एक्सिस को रोटेट नहीं किया है आपने, टेलीस्कोप की एक्सिस को ऐसे रखा पर उसका ऑब्जर्वेशन चेंज किया है, जो वर्टिकल सर्कल है वो चेंज हुआ है। तो क्या होगा ये, ये आपका होगा changing the face and A is answer for this question, ठीक है, क्योंकि क्या कर रहा है ये, ये आपका राइट टू लेफ्ट कर रहा है, यहाँ पे ये ऐसे रोटेशन नहीं हो रहा है क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। तो आंसर क्या है, A and A is answer for this question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है the masonry arches resist the external load by bending moment and the radial shear, thrust only, normal thrust and shear, normal thrust, radial shear and the moment. जो मैसनरी आर्चेस होते हैं, जो जितने भी आपके मैसनरी आर्चेस होते हैं वो कौन से लोड के लिए डिजाइन किए जाते हैं, बोलिए क्या आंसर है इसका? मेरा नेट, अब नेट गया तो क्या कर सकते हैं बताओ। आज जो जितने भी आपके मैसनरी आर्चेस हैं, यदि मैं उनकी बात करूं कि वो आपके कौन से लोड को रजिस्ट करेंगे, all all all, B is right. तो क्या होता है, जितने भी आपके मैसनरी आर्च, यदि आपने आर्च को आपको किससे बनाया, यदि आपने जो आर्च है उसको ब्रिक से बनाया तो वो सिर्फ आपका थ्रस्ट ही झेल पाता है, ओनली थ्रस्ट की झेल पाता है। यदि आपने बेंडिंग मोमेंट को करा तो क्या हो जाएंगे कि आर्चेस के अंदर ऐसे क्रैक बन जाते हैं। क्या होंगे, ये आपकी ब्रिक होंगी और ये आपकी ब्रिक होंगी, तो ब्रिक क्रश तो करती नहीं, ब्रिक में ऐसे ऐसे क्रैक बन जाते हैं, ब्रिक में आपके ऐसे ऐसे क्रैक बन जाते हैं। मतलब क्या होता है, शिफ्टिंग हो जाती है, पूरी पूरी ब्रिक का जो मोटर है उसकी शिफ्टिंग हो जाती है। तो इसमें सिर्फ थ्रस्ट ही काम करता है और कोई काम नहीं करेगा, ठीक है, यदि आपने मैसनरी आर्चिस को बनाया। गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग अनुज जी। चलो बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं आगे। ये तो मैंने आज ही पढ़ाया था वैसे क्लास में, जो आपका पेड कोर्स चल रहे हैं। हाँ इवनिंग जी, इवनिंग सुमानता जी। यार सभी अपने बच्चे को क्या करें अब, मतलब सबको मेरा नमस्कार सलाम, पढ़ते रहिए बस ऐसे ही, ठीक है। यार आपसे मिलने का भी मन है, मतलब अब लगता है कि सिटी में भी जाना पड़ेगा। चलो एक कुछ मीट करेंगे, आ, आपसे मिलने आएंगे आपके शहर में कभी मौका मिलेगा तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, when the coefficient of, coefficient of permeability range is 1 से 1 इंटू 10 की पावर माइनस 2 से लेके 5 इंटू टेन माइनस के 2 होती है। आपको पता है कि यदि आपका 1 सेंटीमीटर पर सेकंड रहेगा तो ये आपका क्या रहेगा, ये आपका ग्रेवल रहता है, ठीक है। यदि आपका 1 इंटू टेन माइनस के 2 के करीब रहेगा, ठीक है, तो क्या होगा, वो आपका सैंड हो जाएगा, ठीक है। और टेन माइनस के 3 से लेके टेन माइनस के 6 रहेगा तो वो आपका सिल्ट हो जाएगा। और यदि इसकी वैल्यू आपकी लेस देन टेन माइनस के 6 रहती है तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाता है क्ले। तो इसकी जो रेंज लाई कर रही है वो आपकी सैंड में लाई कर रही है। एंड डी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। ये आपकी क्या होती है, टिपिकल वैल्यू होती है परमेबिलिटी की, ये आपको पता होना चाहिए। चलो चलो आऊंगा न, हाँ नैनीताल तो आ सकते हैं वैसे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे।
Next, good evening, good evening. Question में आपसे बोला गया है if two G is greater than M plus K R in a plane truss. आपको पता है कि जब हम डीएस को कैलकुलेट करते हैं वो एम प्लस के आर माइनस के टू जे होता है। यदि आपका ये वैल्यू जीरो आ रही है तो हम बोलते हैं कि इसका स्टेटिकली डिटरमिनेट आ डिटरमिनेट ट्रसेस। लेकिन यदि आपके टू जी की वैल्यू आपके एम प्लस आर से बड़ी हो जाती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको हम, इट इज अ, तो आंसर क्या है इसका, आंसर आपका हो जाता है अनस्टेबल एंड डी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। मतलब क्या है, जो जॉइंट के फोर्सेस हैं वो एम प्लस आर से ज्यादा नहीं होने चाहिए, नहीं तो आपकी जो स्ट्रक्चर है वो अनस्टेबल हो जाएगी, स्ट्रक्चर आपकी अनस्टेबल हो जाएगी। अच्छा रामपुर, चलो रामपुर आएँगे। हरियाणा, हरियाणा तो हरियाणा पास में ही है वैसे, कहाँ रहते हो हरियाणा में? नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। A detail estimate that is prepared when there is a requirement of additional work during the progress of original work is known as. ये बोल रहा है कि मैं डिटेल एस्टिमेट का प्रिपेयर कर रहा था और मेरे पास कुछ एक्स्ट्रा वर्क आ गया, तो जो मैंने काम का वर्क का प्रोग्रेस किया उसके अंदर ही मैं आपका एक्स्ट्रा वर्क को ऐड कर देता हूं, तो ये कौन सा सर, कौन सा कॉस्ट होता है? It is a revise cost, it is annual repair cost, it is approximate quantity method cost और सप्लीमेंट्री कॉस्ट। ये कौन सी कॉस्ट होती है बोलिए? अप्रोक्सीमेट बता रहे हैं कुछ, ठीक है। तो क्या होती है, देखो ये क्वेश्चन आपका दो बार आया है इसमें। It is a supplementary cost हम उसको बोलते हैं, it is a supplementary cost. Supplementary cost क्या होती है कि आपका जो प्रोग्रेस ऑफ सर्वे में कॉस्ट आया उसमें आपने कुछ एक्स्ट्रा कॉस्ट को ऐड किया as per the progress of survey, तो उसको हम सप्लीमेंट्री कॉस्ट बोलते हैं। डी is answer for this question. Revise cost estimate तब करते हैं जब आपका जो कॉस्ट है वो आपने जो मेजर किया था स्टार्टिंग में उसके अकॉर्डिंग नहीं चल रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जेई कैसे निकालें, पढ़ के निकालें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the truss is known as a plane truss since all the member lie in. जो आपका ट्रस है, प्लेन ट्रस कौन से होते हैं और स्पेस ट्रस कौन से होते हैं? सिरसा, अच्छा जी, चलो बताएँगे, वैसे कुछ कर रहे हैं मीटअप प्लान तो आपको बताया जाएगा। क्ल-, आ, जो आपकी क्लास स्टार्ट होती है वो 8:30 स्टार्ट होती है, 8:30, मुझे लग रहा है बच्चों को 9 बजे का टाइम पता हुआ है, तो 8:30 पीएम आपकी क्लास स्टार्ट होती है। रात को लेट, लेट हो जाता हूँ फिर मैं, है ना, फिर सुबह भी क्लास रहती है, आपको पता ही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the truss is known as a plane truss since all the member lie in different plane, one plane, circular plane और परपेंडिकुलर प्लेन। तो जो प्लेन ट्रस होते हैं वो ट्रस होते हैं जो आपके वन ही एक प्लेन में ही काम करते हैं, किसमें, एक ही प्लेन में काम करते हैं। बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे, चलिए लिख रहा है आपका which of the following is formed a primary use of equilibrium analysis to evaluate the reactions and internal forces. जो आपका एफ, फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं, एलिमेंट्री फोर्स बनाएंगे, वेट बनाएंगे और एक्सटर्नल फोर्स बनाएंगे। क्या पूछ रहा है क्वेश्चन में? देखो ये आपके मैकेनिक्स के क्वेश्चन है, काफी एग्जाम में आपके क्वेश्चन आए हैं। बोला गया आपसे कि यदि आपके पास जो इक्विलिब्रियम एनालिसिस आप करते हैं और रिएक्शंस और इंटरनल फोर्सेस को कैलकुलेट करते हैं, वो by the help of free body diagram करते हैं। कि मान लो मेरे पास एक ऐसा सेक्शन है और ये इससे ऐसे ऐड कर रहा है, तो क्या करते हैं, फ्री बॉडी डायग्राम बना के रिएक्शन लगाते हैं इस पे कि भाई इस पे ये रिएक्शन ऐड कर रहा है। तो ये क्या होते हैं, ये आपके फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं कि इस पे कितना एक्सटर्नल लोड ऐड कर रहा है। ओके, तो आंसर क्या है आपका? आंसर आपका हो जाएगा ए, एंड ए इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे। Next, free body diagram is used to calculate the reactions and the external forces. किसी बॉडी पे कोई एक्सटर्नल फोर्स लग रहे हैं, उनको कैलकुलेट करने के लिए हम एफ बी डी यूज करते हैं यार। ठीक है ममता, चलिए, हाँ बहुत बहुत स्वागत है आपका एग्जाम में स्टूडेंट का, नए नए जो स्टूडेंट है। चलिए, a short hollow steel column has an internal diameter आपको दिया हुआ है, तो डी इंटरनल आपकी बात की जा रही है, मतलब आप है ना बात मिलाने में एकदम नंबर वन है। फिर जो आपके ऑफलाइन देखते हैं बच्चे वो बोलते हैं सर हर बात का जवाब देना क्या जरूरी है, तो इसलिए यार चुप हो जाओ please. And the cross sectional area क्या दे रखा है आपको, एरिया आपको दे रखा है 0.01694 मीटर स्क्वायर, और आपसे पूछा एक्सटर्नल डाया है, तो बहुत सिंपल सा है। एरिया क्या होता है, pi by four D internal minus के डी इंटरनल का स्क्वायर माइनस के डी एक्सटर्नल का स्क्वायर, और ये आपको एरिया दे रखा है कितना, 0.01694 और इक्वल्स टू पाई बाय फोर कर दो। इंटरनल डाया आपको दिया हुआ है, इंटरनल, इंटरनल ये एक्सटर्नल मान लेता हूँ इसको, एक्सटर्नल और ये आपका इंटरनल, तो इसको मैं मानता हूं डी ई का स्क्वायर माइनस के 0.2 का होल स्क्वायर। कैलकुलेटर था क्या आपके एग्जाम में? कैलकुलेटर दे रखा था? पता नहीं, अब नहीं दिया होगा तो आपने टेक करा दिया। नॉन टेक कैसे करें? देखो नॉन टेक का प्रीवियस से क्वेश्चन करिए, ठीक है, जो आपका प्रीवियस क्वेश्चन है उस पर करिए। अब यार कैलकुलेटर नहीं दिया हुआ तो कैसे करेंगे बच्चे, पता नहीं कैसे कैसे दे देते हैं। चलो अब करो अब कैलकुलेटर से, जो भी वैल्यू आ रही है बता दो क्या आंसर है। गेट में होता है सर, अब थोड़ी बहुत तो कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, बस यहाँ बड़ी हो जाएगी फिर भी कैलकुलेशन, स्क्वायर फिर अंडर रूट भी करना पड़ेगा ना, फिर लास्ट में आपका अंडर रूट भी करना पड़ेगा। पता नहीं आंसर दे रखा है, आंसर मेरे हिसाब से सी आ रहा है। वैसे वैसे मैंने तो कैलकुलेटर से किया है, पर आपको यदि ऐसी कैलकुलेशन दे रही है तो फंसाने के लिए दे रहा है एग्जाम में, मुझे तो ऐसा लगता है, क्योंकि इतनी बड़ी कैलकुलेशन होगी नहीं भाई बैठ के।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया। Which one of these method is used to find out the in situ density? In situ density क्या होती है? जो आप डेंसिटी फील्ड में निकालते हैं, नेचुरल निकालते हैं, वो क्या होता है? वो क्या होगा आपका? Which one of the method is used to find out the in situ density calculate करने के, alcohol method, rubber balloon method, dry sieve analysis, chemical method. कौन सा मेथड हम यूज करते हैं बोलिए? ड्राई एनालिसिस से कभी भी आपकी डेंसिटी कैलकुलेट नहीं होती है। ये कौन बता रहा है ड्राई एनालिसिस कर दो, मतलब आंसर भी ऐसे देंगे कि मैं पागल हो जाऊँ। ड्राई एनालिसिस नहीं करते हैं कभी भी आपको यदि इन सिटू डेंसिटी निकालनी होती है। Rubber balloon method is used in the field to calculate the in situ density. In situ density हम इससे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। आंसर क्या है? बी, एंड बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है which one the following method can be used to determine the water content. Chemical method, hydrometer method. Hydrometer method से क्या निकालते हैं हम? परसेंटेज फाइनर निकालते हैं इसके अंदर, और क्या निकालेंगे कि जो आपका पार्टिकल है वो क्या है, कोर्स है, फाइन है, ये सब निकालते हैं, सी you see सी सब निकालते हैं ना। तो क्या होगा आपका, now which the following method is can be used to determine the water content, chemical method, hydrometer method, dry sieve analysis और टोरोजनल बैलेंस मेथड। तो कौन सा मेथड यूज किया जाता है? जो टोरोजनल बैलेंस मेथड है वो यूज किया जाता है for calculation the calculation of water content. Water content को हम इससे निकालते हैं, ठीक है। आंसर क्या है? डी, एंड डी इसका correct answer for this question, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट, ये नया क्वेश्चन है, काफी मैंने करवाया नहीं है पहले, पर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया है। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है prismoidal correction while surveying is always. अब पहली बात यह है कि जो प्रिज्मोइडल करेक्शन है वो क्या होता है। देखो प्रिज्मोइडल करेक्शन क्या होता है, जो आपका प्रिज्मोइडल रूल होता है ना, उस प्रिज्मोइडल फॉर्मूले से आपने वॉल्यूम को कैलकुलेट किया, ठीक है, और फिर आपने जो आप मैथमेटिकल कैलकुलेशन करते हैं उससे आपने वॉल्यूम को कैलकुलेट किया, तो जो दोनों में डिफरेंस आया वो डिफरेंस ही आपका करेक्शन होता है। और ये करेक्शन हमेशा क्या आएगा, ये ये करेक्शन आपका हमेशा नेगेटिव आता है, ठीक है। ये PGCIL का पेपर है, पावर ग्रिड वाला, जो अभी हुआ है 18 को, 18 को, 17 को जो हुआ है वो है। तो हमेशा क्या होता है, ये आपका हमेशा सब्ट्रैक्टिव होता है, एंड बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, ठीक है। ये मैंने कराया नहीं था क्लास में, ये हमने नहीं कराया है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे बोला गया है for which class of brick crushing strength should not be less than. ठीक है, फर्स्ट क्लास के लिए कितना होता है? 7.5 न्यूटन पर एम स्क्वायर। फिर सेकंड के लिए लेस देन 7 कह रहा है, कौन सा होगा? ठीक है, तो आपको पता ही है कि फर्स्ट क्लास ब्रिक के लिए क्या होती है। फर्स्ट क्लास ब्रिक के लिए आपके 10.5 न्यूटन पर एम स्क्वायर, सेकंड के लिए आपका 7, फिर थर्ड के लिए आपका 3.5। ठीक है, तो ये आपका सेकंड क्लास ब्रिक का एग्जाम्पल है, second class brick, and D is answer for this question. चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a Dutch bond is modification of the, जो डच बॉन्ड्स होते हैं वो किसका मॉडिफिकेशन है, किसका मॉडिफिकेशन है आपका? तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है ये आपका, किसके लिए? जो थर्ड क्लास ब्रिक होती है उनके लिए आपका 3.5 न्यूटन पर एम स्क्वायर होता है, ये आपके इंग्लिश बॉन्ड के ही मॉडिफिकेशन होता है। आंसर इज ए, क्लास का क्वेश्चन ही है, ए इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। If two arches are constructed side by side, then the curved triangular space is formed between the two extrados with the base horizontal line through the crown. This formed space is called. ये क्वेश्चन आपके यू, आ, आई ई एस का क्वेश्चन है और ये मैंने आपको क्लास में करवाया हुआ है बिल्डिंग मटेरियल की, यदि आपने जो मैराथन क्लास है वो देखी हो तो। तो क्या था उसमें, ये आपका ये था, वैसे गुप्ता क्वेश्चन भी है। देखो यदि मेरा ये आर्च है और ये दूसरा मेरा आर्च बना, तो इसमें जो आपका ये ट्रायंगुलर पोर्शन बनता है, ये ट्रायंगुलर पोर्शन जो एक्सट्राडोस और आपकी ये लाइन से मीट करता है, इसको हम स्प्रिंडल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? इसको हम स्प्रिंडल बोलते हैं। इट इज स्प्रिंडल। ठीक है, बात समझ सभी को? तो क्या होगा ये, इसका आंसर हो जाएगा स्पेंड्रल और बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। ये मैं आपको क्लास में करवा चुका हूं। और हॉन्च क्या होता है? हॉन्च आपका होता है ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, ये जो कर्व्ड पार्ट होता है उसको हम हॉन्च बोलते हैं। देन आंसर क्या होगा? आंसर है आपका बी एंड बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे, बताओ बाकी के ऑप्शन भी। स्क्यू बैक क्या, ब-, ऐसा पढ़ा रखा है मैंने, स्क्यू बैक क्या होता है, हॉन्च क्या होता है, स्प्रिंग लाइन क्या होती है, सब क्वेश्चन सारे नहीं हो पाएंगे फिर। शहबाज अली जी सारे क्वेश्चन नहीं हो पाएंगे फिर। चलो, which the following forces should be considered for design of structure of area of seismic activity. Seismic activity के लिए आप क्या लगाएंगे? अर्थक्वेक क्वेक फोर्सेस लगाएंगे। देन आंसर क्या होगा? आंसर आपका सी होगा। ये तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, देख के ही मारना है ये तो। चलिए नेक्स्ट पे, नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। बोला गया आपसे which the following is not a non destructive test method could conduct on the hardened concrete. Hardened concrete के अंदर कौन सा is not an non destructive test. देखो क्या होता है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, थोड़ा क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से पढ़ना है, क्या पूछा है आपसे। जो ये रिबाउंड हैमर टेस्ट बता रहे हैं ना, इनको मैं पकड़ पकड़ के मारने वाला हूं। नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग लिखा हुआ है नॉट एन, यार क्वेश्चन को पढ़ते नहीं हो आप। इनमें से कौन सा आपका नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग नहीं है? तो स्प्लिटिंग टेंशन टेस्ट आपका डिस्ट्रक्टिव टेस्ट होता है, it is destructive test, it is destructive test. और ये जो रिबाउंड हैमर टेस्ट होता है ये आपका नॉन डिस्ट्रक्टिव होता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो सी इसका answer for this question. Nuclear, radioactive, ये सब आपके क्या होंगे? ये सब आपके नॉन डिस्ट्रक्टिव होते हैं, बिना तोड़े हुए, जैसे आपका अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी हो गया। चलें आगे, चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। Which of the, uh, which of these is oil type preservative which are use for preservation of timber. यदि मुझे आपके टिम्बर को प्रिजर्वेशन करना है, ठीक है, by the help of, uh, different type के ऑयल्स, और हम क्या करते हैं कि इनको प्रिजर्वेटिव करते हैं बैक्टीरिया से, टर्माइट से, तो उसके लिए क्या करते हैं, उसके लिए हम क्रियोसोइट ऑयल यूज करते हैं, क्रियोसोइट ऑयल हम यूज करते हैं, ठीक है। और एक होता है आपका एसक्यू ट्रीटमेंट। एसक्यू ट्रीटमेंट जो हम करते हैं उससे हम अपने टिम्बर को फायर रेजिस्टेंट बनाते हैं, फायर रेजिस्टेंट। इन दोनों में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। ये ना हो कि आप क्या करो, जब आपसे पूछा जाए फायर रेजिस्टेंट तो आप क्रियोसोइट लगा रहे हैं, जब आपसे पूछा जाए एसक्यू तो आप बोल रहे हैं कि भाई ये आपका यूज किया जाता है फॉर प्रिजर्वेशन के लिए। तो बच्चों को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होती है इन चीजों में, तो आपको कंफ्यूज नहीं रखना है। तो आंसर क्या है आपका क्रियोसोइट। और ये जिंक क्लोराइड क्या होते हैं, जिंक क्लोराइड क्या होते हैं वैसे, और ये नेप्था क्या होता है, वार्निशेस में यूज किया जाता है इसको, वार्निशेस में हम इसको यूज करते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, फायर सर एबल प्रोसेस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आपके, अ, स्क्रीन पे आ गया है, जवाब देंगे। क्वेश्चन में आपसे बोला गया है which the following test is not used to measure the wear of stone.
Is used to measure the wear of stone. Wear of stone के लिए आप बोलोगे कि या तो आप एब्रेशन टेस्ट करो या फिर एट्रिशन करो। देखो क्या है, वो डिपेंड करता है मटेरियल पे। यदि आपका जो मटेरियल है उसके अंदर स्क्रैचिंग हो सकती है तो हम एब्रेशन करेंगे और उससे हम हार्डनेस को चेक करते हैं, हार्डनेस को चेक करेंगे। लेकिन यदि मैं स्टोन की बात करूँगा, स्टोन आपका क्या होगा, उसके अंदर कोई भी क्लेवेज प्रॉपर्टी एकदम से तो आएगी नहीं। और दूसरा ये है कि उसको आप यदि स्क्रैच करोगे तो स्क्रैच तो होगा नहीं, तो उसके लिए क्या करते हैं, एट्रिशन टेस्ट करते हैं by the help of loading. तो क्या होगा, ये आपका चेक क्या आता है वियर ऑफ स्टोन्स की, आपका वियर और टीयर कितना है आपके स्टोन का, उससे हम, इसके लिए हम एट्रिशन टेस्ट करेंगे। तो आंसर क्या होगा, आंसर आपका हो जाएगा बी एंड बी इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे। अब मुझे ये पता नहीं क्या है ये आयनिक क्रिस्टल्स, ये पता नहीं मुझे क्वेश्चन का कौन से उसका पूछ लिया इन्होंने। कुछ और भी सब्जेक्ट आ रहे थे क्या इसमें? ठीक है, ये तो ट्वेल्थ का क्वेश्चन है वैसे। Which the crystal in which ions are related to each other by electrostatic attraction, उसको हम आयनिक क्रिस्टल बोलते हैं। वैसे तो आयंस जो आपके आयन से जुड़े होते हैं उनको हम आयनिक क्रिस्टल बोलते हैं। तो आंसर तो इसका वैसे यही होना है, पर ये आपके सिलेबस में होगा, पता नहीं मुझे इसका सिलेबस क्या था। तो आयनिक क्रिस्टल हम उसको बोलते हैं जब इसमें आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स प्रीडोमिनेंट होता है। चलिए नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। अच्छा, बीटेक भी अलाउड था सर, फिर तो फिर तो कट ऑफ ऊपर जाएगी। The excavation that involve the removal of excessively wet material and soil that is unsuitable for the stockpiling is known as. तो क्या होता है, ये क्वेश्चन काफी नया क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में आ सकता है। ध्यान रखेंगे कि एक होता है आपका मक एक्सकेवेशन। मक एक्सकेवेशन मतलब क्या होता है कि हम अपने अपना जो सोइल है उसको पहले वेट करते हैं और फिर उसके अंदर क्या करेंगे, एक्सकेवेशन करते हैं। तो यहाँ पे जो स्टॉक पिलिंग हो रहा है उसका मतलब ये हो रहा है कि जो आप अपने अपनी जो सोइल है उसका जो ढेर बनाते हैं ऐसा, ये नहीं बन पाता है। तो यदि आपका सोइल ऐसा है कि वो ढेर में नहीं बन पा रहा है तो उसके लिए हम मक एक्सकेवेशन करते हैं। ठीक है, क्या करते हैं उसके लिए, उसके लिए हम मक एक्सकेवेशन करते हैं। ए इसका answer for this question, A आपका करेक्ट आंसर है। बात में सभी को तो ये बात ध्यान रखेंगे, ये पेपर आपका ए वालों का है सर। अच्छा जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। ये क्वेश्चन मैं करवा चुका हूं कई बार आपको क्लास में भी।
क्वेश्चन में आपसे बोला गया है when a brick is cut across the width the resulting piece is called. ये क्या है आपका ब्रिक को हम अक्रॉस द विड्थ काट रहे हैं। मान लो ये आपका ब्रिक है, ठीक है, या ब्रिक को हम ऐसे नहीं बनाते हैं, थ्री डी बनाते हैं, थ्री डी में, थ्री डी में बनाते हैं भाई। तो क्या होगा, जब मैं ब्रिक को आपको अक्रॉस द विड्थ काटूंगा तो मैं ब्रिक को ऐसे काटूंगा। यदि मैं ब्रिक को ऐसे काट रहा हूं तो उसको हम बैट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? This is bat. क्या बोलते हैं इसको? इसको हम बैट बोलते हैं। किंग क्लोजर नहीं होते यार ये, किंग क्लोजर मैं आपको बता चुका हूं पहले भी। ए इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं आगे। ठीक है, यदि आपने कोई प्लान बनाया होगा अपनी लाइफ में तो आपको पता होगा ये क्वेश्चन आप गलत नहीं करेंगे। कोरोना <laughs> कोरोना नहीं है ये। चलो क्वेश्चन में आपसे बोला गया है in case of line plan of building what dimension of a space are shown. यदि आपका लाइन प्लान है, आपने लाइन प्लान देखे होंगे तो उस लाइन प्लान पे जो बच्चे डिप्लोमा के हैं वो तो गलत नहीं करेंगे बिल्कुल भी इसको। तो क्या होते हैं, जो आपके लाइन प्लान होते हैं उसमें आपको क्या दिखाई देता है, आपने घर बनाया होगा तो हमेशा उसमें आपको इनर डायमेंशन दिखाई देती है कि जो घर है उसकी जो इनर डायमेंशन है उनको हम कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, सेंट्रल लाइन को कैलकुलेट नहीं करते हैं, we are calculate the inner dimension. बात समझ में आई सभी को? तो आंसर क्या है इसका? आंसर है आपका सी, एंड सी इसका answer for this question. Inner है क्या? इनर, इनर डायमेंशन नहीं पता कब क्या है कि वॉल का इनर डायमेंशन क्या होगा, कितने कमरे होंगे, उसमें कितना कितना डायमेंशन रखना है, गेट कहाँ रखना है, ये सब होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which the following is a personal, personal error. इनमें से कौन सा आपका पर्सनल एरर है, ये आपको कैलकुलेट करना है। बस उसे मत बुलाओ भाई साहब। अंकित गौतम, क्यों भाई सोते हुए आदमी को क्यों जगा रहे हो? आएगा फिर तीन चार गाली देके चला जाएगा। <laughs> मतलब उसकी गालियों की आदत पड़ चुकी है मुझे अब सच में। चलिए आंसर क्या आपको, which these is a personal error. इनमें से कौन सा आपका पर्सनल एरर है? तो देखो inaccurate centering, slugging needles, pivot being bent, आप ब्लंट पायोवेट बेंट। देखो क्या होता है, जो सेंटरिंग होती है, यदि आपने मान लिया है ना कि मान लो कि ना आप क्या कर रहे हैं, स्कूल में कर रहे हैं, तो क्या करते हैं, मान लो कॉलेज में आपसे बोला गया कि सेंटरिंग करो, आपने बोला यार मास्टर ने खून भी रखा है हमारा फालतू में, और आपने क्या किया, हाँ हाँ सर हो गया सेंटरिंग, मतलब उसको बस पास में लाके दिखा दिया कि सर ये सेंटरिंग में हो गया। तो क्या होते हैं, ये आपके पर्सनल एरर होते हैं।
ये आपके सारे सारे पर्सनल एरर होते हैं। स्लगिंग ऑफ निडल्स क्या होते हैं? देखो क्या होता है, निडल्स की जो शेप है, यदि वो आपकी निडल की शेप में ही दिक्कत है, निडल की शेप में आपकी दिक्कत है, और जो आप पायोवेट यहाँ पे यूज करते हैं यहाँ पे उसमें कोई दिक्कत है, या ब्लंट पायोवेट है, पायोवेट आपके ब्लंट हो गए हैं, ये सब क्या होते हैं? ये सब आपके सिस्टमेटिक एरर के अंदर होते हैं कि ये आपके जो आपका इंस्ट्रूमेंट है उसके अंदर से पहले ही एम्बेडेड होके आए हैं, लेकिन ये क्या है आपके, ये आपके पर्सनल एरर होते हैं। आंसर है आपको, तो आंसर क्या है इसका? ए एंड ए इसका आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट पे, बोलिए जय श्री राम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। The moment area method is, जो आपका मोमेंट एरिया मेथड है, जो आपका मोमेंट एरिया मेथड है वो is valid for a continuous beam, no limitation, single span beam, frames. Rajasthan JE के बारे में कुछ बताइए सर, यार क्या बताएँ उसके बारे में। तो सिंपल सी बात यह है कि राजस्थान जे में जो आपका केस है उसमें यार देखो पता नहीं अब होगा नहीं होगा, क्योंकि चीजें चल जाती हैं फिर आपके बीच में बंद हो जाती हैं, ठीक है। तो ये चीजें हैं, तो बस अब क्या है कि चल रहा है केस, चलता रहेगा बस, अब वो क्या कर सकते हैं इसमें, भाई सरकार उनकी है, वो जैसा बोलेंगे वैसे करेंगे। बोलिए the moment area method is valid for a, देखो क्या होता है, जो आपकी मोमेंट एरिया मेथड है वो बीम के लिए कैलकुलेट करते हैं हम, तो हो सकता है कि वो आपकी कंटिन्यूस बीम के लिए भी वैलिड हो सकती है और ये आपकी सिंगल स्पैन बीम के लिए वैलिड हो सकती है। तो जब मैं मोस्ट अप्रोप्रिएट की बात करूँगा ना, मोस्ट अप्रोप्रिएट की, वो फिर मैं सिंगल स्पैन बीम लगाऊँगा, लेकिन A and C both are correct, दोनों के लिए आप मोमेंट एरिया मेथड लगा सकते हैं। ए एंड बी फ्रेम के लिए मोमेंट एरिया मेथड नहीं लगता है, फ्रेम के लिए मत लगाना कभी भी, फ्रेम के लिए मत लगाना कभी मोमेंट एरिया मेथड, ठीक है, बहुत ज्यादा टिपिकल पड़ता है। तो ए एंड सी दोनों के लिए आप लगा सकते हैं कौन सा, मोमेंट एरिया मेथड। आंसर क्या होगा? आंसर ये आपको समय में आ चुका है। चलिए नेक्स्ट करेंगे। पता नहीं इसमें कुछ दिक्कत कर रखी है इन्होंने, कुछ ऑप्शन आपके एक जैसे बना दिए हैं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। बेकार जनता पार्टी बनानी पड़ेगी सर अब, चलो उसका अध्यक्ष मुझे बना देना एक बार। <laughs> चलो क्या आंसर है इस क्वेश्चन का? बोल गए आपसे the estimate that is prepared for initial stage to know the approximate cost of the project is known as. तो जो आपका स्टार्टिंग की जो कॉस्ट को डिस्क्राइब करता है उसको हम प्रिलिमिनरी कॉस्ट एस्टिमेट करते हैं और इसको हम अप्रोक्सीमेट कॉस्ट मेथड भी बोलते हैं, अप्रोक्सीमेट कॉस्ट मेथड भी बोलते हैं, ठीक है।
और ये आपका प्रिलिमिनरी कॉस्ट मेथड होता है। पर यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे उन्होंने डी ऑप्शन में ये भी दे रखा है, तो ए और डी दोनों ऑप्शन हो सकते हैं। अब पता नहीं वो किसको सही मानेंगे, तो ए और डी दोनों को सही मान सकते हैं, लेकिन प्रिलिमिनरी कॉस्ट एस्टिमेट भी होता है और इसको ही हम अप्रोक्सीमेट बोलते हैं। अब उन्होंने दोनों ऑप्शन दे दिए। चलो आंसर क्या आपका ए और डी, मैं दोनों बता रहा हूं कि दोनों आपके सही हैं। अब पता नहीं किसको सही मानेगा किसको गलत मानेगा, ए एंड डी। चलें आगे, चलते हैं नेक्स्ट पे। Lami's theorem is applicable, Lami's theorem is applicable for, sir मजा नहीं आ रहा है, ठीक है। देखो पढ़ने में कभी मजा नहीं आता है, पढ़ने में हमेशा सिर्फ बोरिंग होती है, बोरियत होती है, पर नौकरी में सबको मजा आता है, नौकरी लेने में सबको मजा आता है, पैसे गिनने में सबको मजा आता है, पर पढ़ने में मजा नहीं आता। देखो चलिए क्वेश्चन का आंसर बताइए, बताइए मुझे क्या है। The Lami's theorem is applicable only for coplanar forces, uh concurrent forces. देखो क्या होती है लैमिस थ्योरम, लैमिस थ्योरम आपकी होती है ये कि यदि आपके पास तीन एंगल्स हैं, अल्फा, बीटा और गामा, तो यदि आपके पास निकालना है कि भाई कितना कितना एंगल होगा, तो उस जो अल्फा साइन, यदि इसका मुझे पता होगा फोर्सेस, तो वो forces divide by the sine alpha, उसके आगे का फोर्सेस, यदि मैं इसको एफ वन मानता हूं तो ये आपका साइन अल्फा होगा और इक्वल्स टू आपके दूसरे फोर्सेस। ऐसे हम इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। तो क्या होते हैं ये, ये आपके होते हैं, क्या होंगे ये, वैसे क्या हुआ, ये, ये एक ही प्लेन में है और एक ही कौन, तो दोनों होने चाहिए फिर तो। तो आंसर क्या होगा, ए एंड ए इसका answer for this question, coplanar and the concurrent, ठीक है। तो कोप्लेनर और कॉन्करेंट एक ही प्लेन में होंगे तो कोप्लेनर होंगे, और एक ही पॉइंट से पास हो रहे हैं तो कॉन्करेंट होंगे, ठीक है। तो आंसर क्या है इसका, आंसर आपका होगा ए एंड ए इसका answer for this question. Next question आपके स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। The tension coefficient method is based on, ये टेंशन कोएफिशिएंट मेथड क्या होता है, जो हम पढ़ते हैं टेंशन कोएफिशिएंट मेथड, ये टेंशन कोएफिशिएंट मेथड हम टेंशन मेंबर के लिए पढ़ते हैं और ये आपके जॉइंट इक्विलिब्रियम पे काम करते हैं। It is based on method of joints and equilibrium, method of joints और इक्विलिब्रियम पे काम करते हैं, ठीक है। सी is answer for this question. चलते हैं आगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जवाब देंगे। क्वेश्चन तो काफी है, कल कल कर लेंगे। लैमी में कोप्लेनर केवल करेक्ट किया है, अच्छा दोनों होंगे भाई साहब, वो बदल, बदलेंगे, छाप दिया उन्होंने कहीं से। आज इतने क्वेश्चन करेंगे और बचे हुए काफी क, क, कल करेंगे, इतने बचे हुए हैं। चलिए, stationary structure acted upon a system of forces which include the external load, reaction and the body forces, caused by which of the following element? External moment, weight, external tension, pressure. जो ये पूछ रहा है आपका, जो हम फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं एक्सटर्नल लोड की वजह से, तो ये फ्री बॉडी डायग्राम हमें पास क्या बताता है, जो रिएक्शंस को कैलकुलेट करता है और एक्सटर्नल फोर्स को कैलकुलेट करता है। तो या तो ये कंप्रेसिव फोर्स को बताएगा या एक्सटर्नल जो टेंशन है उसको को बताएगा। तो आंसर क्या होगा, not create the moment, not taking the account the weight, not a pressure. तो आंसर क्या होगा, टेंशन। या तो टेंशन को बताएगा या फिर आपके कंप्रेशन को बताएगा, कंप्रेशन को बताएगा। ठीक है, ये बातें हैं। आप सब आते नहीं है मेंस क्लास में। चलो आप बची हुई क्लास आपके जो क्वेश्चंस होंगे वो कर लेंगे, आज के लिए इतना ही छोड़ते हैं। जो बचे हुए क्वेश्चन हैं उनको हम कल ले लेंगे। ठीक है, बचे हुए क्वेश्चंस को हम कर लेंगे। और बोलिए, प्री का 2020 का प्री प्री का का अभी आ, क्लासेस लेना स्टार्ट करेंगे। अभी हम आपके लिए क्वेश्चंस लेके आ रहे हैं, ठीक है। उसमें आपके जो और क्वेश्चन है, कितने क्वेश्चन थे सर? 120 क्वेश्चन थे टोटल, 120 आपके टेक्निकल के। प्री का जो रिजल्ट है, रिजल्ट का तो पता नहीं, पर आंसर की जो आएगी वो आपकी फर्स्ट वीक में आ सकती है, जनवरी के या फिर दिसंबर के लास्ट में आ सकती है, ये आप देख लेना। अभी कोई टेस्ट नहीं चल रहा है, पर चलने वाला है जल्दी में। पेड के लिए आपको EverExam डॉट ओ आर जी पे जा सकते हैं, ever exam dot O R G, ever exam dot O R G पे आप जा सकते हैं। ठीक है, यदि मुझसे कोई बात करनी है, यदि आपको आपके पास कोई पेपर है वो आपको करवाना है कि सर ये कर दो, सर ये अलग पेपर आप करवा दो, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, उसके लिए मेरा इंस्टाग्राम आईडी है अवनीश शर्मा जीरो नाइन, उस पर जाके आप क्या कर सकते हैं, जो कोई भी बातें हैं वो आप कर सकते हैं। सर वाटर पॉल्यूशन डिपार्टमेंट के लिए आप क्या करें, इन्वायरमेंटल अच्छे से करें, इन्वायरमेंटल वाला जो पार्ट है उसको अच्छे से करें। हाँ, राजस्थान डिग्री वाला एग्जाम फंस गया, वही बात है ना, यही हो जाता है कि पहले पेपर लीक हो जाते हैं, फिर वो फंस जाते हैं, फिर वो सालों साल चलते हैं। अब आरपीएससी एन का जो रिजल्ट है वो 2018 में पेपर हुआ है, 2019 में। अभी क्या है ना, देखो सिंपल सी बात यह है कि इन्होंने क्या किया, मैं आपको कुछ बात बता रहा हूँ कि जो चल रही है अभी डिपार्टमेंट में। SSC JE ने देखो क्या किया, SSC JE ने पहले बोला कि आपका जो रिजल्ट आएगा ना वो नवंबर में आएगा, फिर बोला कि आपका जो रिजल्ट आएगा वो दिसंबर में आएगा। तो बच्चे दिसंबर में में वेट ला के बैठे कि चलो 20 दिसंबर को रिजल्ट आ जाएगा। अब वो बोल रहे हैं कि जो रिजल्ट आएगा इसमें अभी वन मंथ और लगेगा, वन मंथ और लगेगा। और ये भी बताया जा रहा है, बच्चे, बच्चों ने मुझे बताया कि कुछ बच्चों का अभी डॉक्यूमेंटेशन हो रहा है, बच्चों, कुछ बच्चों का आपका डॉक्यूमेंटेशन कर रहे हैं, वो अभी डॉक्यूमेंटेशन कर रहे हैं कुछ बच्चों का, पता नहीं आप कौन सा डॉक्यूमेंटेशन कर रहे हैं। वैसे मुझे खबर मिली है कि कुछ बच्चों को उन्होंने बाहर निकाल दिया था पहले कि उनकी राइटिंग मैच नहीं कर रही थी, उनके फोटो मैच नहीं कर रहे थे, उनके थंब इंप्रेशन मैच नहीं कर रहे थे, तो उनका डॉक्यूमेंटेशन करवाया है कई बच्चों का। बट यार मतलब कि सीधी सी बात यह है सर क्या बताएं कब जो मिलेगा, कब शादी होगी, यही बात है ना। अब, अब क्या है कि सब सारे रिजल्ट वो टाइम से दे रहे हैं, चाहे वो सीजीएल हो चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, सब वो टाइम से दे रहे हैं। लेकिन ये पता नहीं है जे का जो रिजल्ट है ये टाइम से क्यों नहीं मिल दे रहा है, या तो इसके अंदर कुछ चल रहा है अभी, ठीक है, या फिर पता नहीं क्यों नहीं दे रहे हैं यार। दो बार तो डिले कर दिया उन्होंने अभी तक। अब ये मान लो कि उनका रिजल्ट पहले नहीं आया तो जो बच्चे अब जो बच्चे फिर आपका मेंस देंगे तो फिर वो कॉम्पिटिशन बढ़ाएंगे, वैसे ही वो प्री में इतना कॉम्पिटिशन बढ़ा चुके हैं जो सिलेक्शन होगा। तो ये बातें होती है ना। सर टनल ब्रिज और सीपीएम, सी पार्ट सीपीएम का तो है सुयश जी, टनल ब्रिज का इस बार पढ़ाएंगे, इस बार पढ़ाएंगे, जो नया बैच होगा उसमें पढ़ाएंगे। हाँ 2019 का, हाँ 2019 का भी कोर्ट में केस कर दिया है बच्चों ने, जो आपका बिहार में, अब उस पर भी स्टे लगेगा, अब उसमें भी बकवास रिजल्ट की में डिले होगा, क्योंकि देखो क्या है कि बच्चों ने उसमें केस कर दिया, उन्होंने बोला है कि बिहार का पेपर आपने बाद में कराया बिहार बच्चों का और हमारा पहले करवा दिया, तो उसके लिए भी आपका क्या कर दिया, कोर्ट में केस कर दिया। ठीक है, तो वही बात है, कुछ तो डिले होता है, कुछ लोग भी लग जाते हैं डिले करवाने के लिए। चलो कोई बात नहीं, जो भी होगा आपको यदि ट्रेंड व्रेंड करवाना है तो यदि आप कुछ चाहते हो मुझसे तो मुझे नीचे कमेंट में बता देना कि सर ये ऐसे ऐसे कर रहे हैं हम, वैसे वैसे हम आपको बता देंगे। ठीक है, 2020 का पेपर तो टाइम पे, देखो 2020 का जो पेपर है वो आपका टाइम पे नहीं होगा, पहली बात तो ये, क्यों? क्योंकि जो मेंस का पेपर है उसकी जो डेट रखी है उन्होंने मार्च रखी है, और उसके अगले दिन ही आपका प्री का एग्जाम हो जाएगा, ऐसा थोड़ा ना होता है। तो आपका जो प्री का एग्जाम होगा वो डिले होगा। मतलब, मतलब एसएससी में क्या सोच के बंदे रखे हैं उसने, मैं ये सोचता हूँ, मतलब कुछ तो कॉमन सेंस लगाए ना वो। पहले बोलेंगे कि संडे को रिजल्ट आएगा, कभी संडे को रिजल्ट आया आज तक? तो संडे की डेट दे दी पहले उन्होंने। मतलब जो बच्चे हैं वो बहुत बड़े सी हैं, ऐसा वो मानते हैं। दूसरा अब क्या है कि पहले बोला कि मेंस का जो पेपर होगा वो 20 को होगा और 21 के वाले दिन ही आपका प्री का हो जाएगा। अरे पागल है क्या बच्चे? तो ये बात है, कितना डिले होगा? एक वन मंथ तो डिले होना ही होना है, वन मंथ नहीं होगा तो twenty days, twenty, twenty, twenty five days delay होगा। वो जाएंगे सितंबर 2021 को, 2020 वाला पेपर। नहीं यार इतना बड़ा मत बोलो, ये बात है, ये नहीं बोलो। चलो कोई भी आपकी कुछ भी हेल्प चाहिए आपको बता देना मुझे। तो जो भी बच्चे हैं, देखो क्या है कि हमारे भी कम से कम 100 सिलेक्शन होने हैं यार, 100 सिलेक्शन होने हैं हमारे यहाँ भी एसएससी में इस बार। अब भाई साहब रिजल्ट नहीं आएगा तो बताओ हम कैसे बच्चों को दिखाएंगे कि यार इनका सिलेक्शन हुआ है, बस राम भरोसे बैठे हैं।
चलो मिलते हैं फिर आपका नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत। और ऐसे ही पढ़ते रहिए, और जो बचे क्वेश्चन हैं वो मैं आपको कल नेक्स्ट क्लास में करा दूंगा। हाँ अप्रैल में होगा सर, हाँ अप्रैल में हो सकता है, अप्रैल में हो सकता है, हाँ यही बात है ना। चलो मिलते हैं आपके नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय, जय हिंद जय भारत।